YouTube, Play Store, Facebook, WhatsApp, Instagram, Calculator तो दोस्तों आपने तो देख लिया हुआ कि वाइस कमांड में जो भी चीज़ आप आप आपन करना चाहते तो परफेक्ट आप आप आपन कर सकते हैं जी हाँ कुछ इस तरह से क्योंकि बहुत सारा इसे Android user है जो mobile से टच करके बहुत सारा चीज़ काम करते हैं जैसे application को आपन करना हो या कोई भी काम करना हो भी काम करना रहता है तो अपने हाथ से finger से टच करके आप काम करते होंगे लेकिन दोस्तों आज जो मैं आपको trick देने वाला हूँ एक ऐसी अधबुट trick देने वाला हूँ जिससे कि आप voice command दे करके कोई भी काम करना चाते हैं आप काम कर सकते हैं यानि दोस्तों for example कि कहीं आप mobile को कहीं पर भी रख देते हैं जैसे उपर में चजजी पर रख देते हैं या कोई उंची जगह पर रख देते हैं तो आप voice command करके कोई भी चीज को open करना चाते हैं और उस दर्मियान आपकी girlfriend हो या आपकी friend हो वहाँ पर आ चाते हैं तो ये वीडियो को पूरा लास तक देखेगा क्योंकि मैं आपको इस वीडियो के अंदर यही चीज के बारे बताने वाला हूं कि कैसे आप बीना mobile को touch किये कोई भी काम कैसे कर सकते हैं वो भी voice command देख करके तो दूस्तों इस वीडियो को पूरा देखेगा काफी interesting वीडियो बनने वाला है तो चलिए मैं आपको बता देता हूं इस वीडियो के अंदर मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट मेरा नाम इसी तारे और आप देख रहे होगा योटूब चैनल अगर दूस्तों बीना मोबाइल को टच करके यूज करना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करके सपोर्ट करना होगा दोस्तों पीछले वीडियो को मैंने target लगाता 1100 तो आपने यहाँ पे like करके आपने बिल्कुल मुझे support किया और खुस कर दिया तो इस वीडियो का target में रखता हूँ 2000 like तो आप कर दीजेगा चैनल को subscribe की जगा घंटी दबा दीजेगा और नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक comment लिखना होगा क्या comment लिखना होगा लिखना होगा voyage trick और यहाँ पे send करना होगा तो यह तीन काम कर दीजेगा ठीक है और जैसे यह तीन काम करने के बाद क्या करना होगा एक application की जरुत पड़ेगा जिसका नाम है voyage access इस app का link वीडियो के नीचे description में link दे दूँगा आपको click करके इस app को install कर लिजेगा install करने के बाद open कीजेगा और जैसे open करने के बाद ok पे click करने के बाद एक permission दे दीजेगा अब accessibility में लेगे जागा तो यहाँ पे permission में दे देता हूँ ok पे click करता हूँ और यहाँ पे आपको दे देना होगा lock का permission तो back कर लिजे back करने के बाद दो यहाँ पे आपको क्या करना होगा escape कर दीजे ठीक है, escape करने के बाद यहाँ पर आपको next करने के बाद आपको कुछ करने की जरूत नहीं है जैसे आप application setup हो जाती है, तो नीचे notification को scroll down करना होगा और यहाँ पर touch करना होगा और जैसे touch करेंगे, जो भी चीज आप open करना चाहते हैं, वो चीज आपका open करके देगा तो चले मैं आपको बता देता हूँ वो कैसे, facebook, whatsapp, youtube, तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ इस तरह से काम करता है जो भी आप comment देंगे, तुरंट वो फॉरन आपन कर देगा, यानि आपके mobile के अंदर धेरो सारे से application होते हैं और जो application आप time पर use करना चाहते हैं, लेकिन आपको वो धेरो सारे application के अंदर वो application खोजने में काफी वक्त लग जाता है और आपको गुसा भी आता होगा लेकिन दोस्तों ये application की मदद से आप जो भी आप smart तरीके से आप use करना चाहेंगे, तो आप use कर सकते हैं कहीं पर भी mobile रग दें, यानि आपका हाथ बीजी रहता है, तो वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, जो भी आप command देखर के आप use कर सकते हैं तो मेरी सबसे काफी smart तरीके से use कर सकते हैं, मेरी सबसे दोस्तों ये काफी कमाल की trick है, जो आप सभी के लिए उन day to day life में इस trick का फायदा उठा सकते हैं तो दोस्तों बस ये तो आप सभी को बाताना था इस वीडियो के अंदर इसी चीच के बारे में, अगर आपको ये वीडियो चलेगी, इस वीडियो को लाइक कीजेगा, शेर कीजेगा और चैनल को कर लीजेगा, सबस्क्राइब, और साथ में घंटी को दबाना बिलकुल न तब तक के लिए भी ध्याने की दोस्तों, टेक कियर एंड गुडबाई